दोस्तों, अगर आप कोई एक ऐसी कंट्री में काम करना चाहते थे जहां पे आपकी कमाई बहुत अच्छी हो और जो one of the most beautiful country in the world हो, तो Switzerland बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। Switzerland में कमाई सबसे ज्यादा होती है पूरे वर्ल्ड में। कुछ ही कंट्रीज रहती है जहां पे आपको बहुत ही अच्छी कमाई रहती है, जैसे Switzerland, जर्मनी, यूएसए। और सबसे बढ़िया बात यह है, यहाँ पे काफी लोगों को जॉब मिल रहे हैं। अगर आपकी education fifth pass and above है तो आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपकी एज लिमिट 18 साल से 55 साल के बीच में है तो आप ट्राई कर सकते हो। फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स आर ऑलवेज welcome. और यहाँ पे 2 लाख से भी ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है और आप as fast as 10 days में भी Switzerland में मूव कर सकते हो। और यहाँ पे आप टूरिस्ट वीजा को वर्क वीजा में भी इजीली कन्वर्ट करवा सकते हो, प्रोवाइडेड आपको एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब ऑफर मिल चुका है। यहाँ पे आपको डायरेक्टली 5 इयर्स का रेसिडेंस परमिट मिल सकता है। दोस्तों, Switzerland में पीआर आपको 10 इयर्स में मिलती है और अगर आप यहाँ पे अनस्किल्ड या semi skilled category of jobs में ट्राई कर रहे हो तो आपको आइल्स टेस्ट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, आपने सही सुना, इंग्लिश टेस्ट की भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप अनस्किल्ड या semi skilled category of jobs के लिए ट्राई कर रहे हो। यहाँ पे वीजा अप्रूवल रेट बहुत ही अच्छा है, कॉम्पिटिशन कम है। अगर आप ओवर टाइम करते हो तो आपको 25% एक्स्ट्रा मिलता है। और यहाँ पे 45 आवर्स पर वीक का वर्क कल्चर है, मतलब आप हर रोज 9 घंटे काम करोगे। साल भर में आपको 28 पेड लीव्स मिनिमम मिलती है। इतनी पेड लीव्स में आप 1 से 1.5 महीने अपने घर हर साल जा सकते हो छुट्टी पर। और Switzerland में आपको सीजनल वर्क वीजा भी मिल सकता है, जिसको बोलते हैं एल परमिट। अगर आपको सीजनल वर्क वीजा मिलता है तो वो 6 मंथ से 12 मंथ्स के लिए वैलिड रहता है। और अगर आप परमानेंट वर्क वीजा के लिए जाते हो तो आपको मिनिमम 1 साल का वर्क वीजा मिलता है। और दोस्तों, Switzerland का पासपोर्ट भी बहुत पावरफुल है। यहाँ पे आपको 185 कंट्रीज में वीजा फ्री ट्रैवल करने को मिल सकता है। और दोस्तों, Switzerland में सैलरी इतनी अच्छी है कि यहाँ पे आपको 12,000 स्विस फ्रैंक Per Month भी मिल सकता है, which is almost equivalent to 12,000 euro Per month. अब क्योंकि Switzerland शेंजन कंट्री में आती है तो आपको 27 शेंजन कंट्रीज में वीजा फ्री घूमने को मिल सकता है। दोस्तों, अगर आप यूएसए में भी काम करना चाहते हो और आपको Switzerland का पीआर मिल जाता है तो आप विद इन 5 डेज में यूएसए में भी काम करने लग सकते हो। अब दोस्तों, Switzerland के टूरिस्ट वीजा को टाइप सी वीजा भी बोला जाता है। दोस्तों, Switzerland का tourist visa up to 90 days के लिए वैलिड रहता है। तो अगर आप टूरिस्ट वीजा में जाके काम ढूंढने की सोच रहे हो तो आपको इतना टाइम मिल सकता है मैक्सिमम। और यहाँ पे ज्यादातर लोग इंग्लिश में बात करते हैं और कुछ लोग जर्मन में भी बात करते हैं। आपको गवर्नमेंट की तरफ से भी अच्छा सपोर्ट मिलेगा इन केस ऑफ इमरजेंसीज और सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी मिलते हैं। तो गाइस, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कहाँ पे अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना है। गाइस, आपको रिजल्ट तभी मिलेगा जब आप रेगुलरली अप्लाई करना चालू करोगे। आपको मिनिमम 1 घंटे रोज अप्लाई करना पड़ेगा। It might take several months but it will be worth it, क्योंकि आपकी जो करंट सैलरी है उससे 5 से 10 गुना सैलरी बढ़ जाएगी अगर आपको Switzerland में काम मिल जाता है। और गाइस, Switzerland बहुत ही ब्यूटीफुल कंट्री है। यहाँ पे आपको बहुत सारी प्लेसेस मिलेगी घूमने के लिए। आपको पूरी सिटीज के लिए फैंसी बाइसिकल्स भी मिलती है, बहुत इलेक्ट्रिक एंड नॉन इलेक्ट्रिक, तो आपका हेल्थ भी अच्छा रहता है। और यहाँ पे बाइक्स भी आपको डेली और वीकली रेंट्स पर भी मिलती है और आपको हर जगह बाइसिकल स्टैंड्स भी मिलते हैं। दोस्तों, Switzerland की टोटल पॉपुलेशन 8.8 मिलियन है और यहाँ की कैपिटल सिटी है बर्न। इसके अलावा ट्रैवल करने के लिए बहुत सारी सिटीज है, ज्यूरिख, जिनेवा, बसल। तो गाइस, Switzerland में सिर्फ इंग्लिश ही नहीं, यहाँ पे जर्मन, इटालियन, रोमांश, फ्रेंच, हर प्रकार की लैंग्वेज बोली जाती है। तो दोस्तों, अगर आप कोई एक ऐसी कंट्री ढूंढ रहे थे जहाँ पे आपको कमाई बहुत अच्छी हो, आप अच्छी सेविंग भी कर पाओ, तो Switzerland is the best option for you in European countries. अभी हम और भी चीजों के बारे में बात करेंगे, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बाय द वे, अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है। मैं work visa, study visa and overseas job opportunities के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अप्रोच कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम में सिर्फ एक ही आईडी है, which is limitless Mayank zero one. तो अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच करते हो तो मुझे मेरी ऑफिशियल आईडी पे ही अप्रोच कीजिएगा। अब सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आपको कौन से वीजा से जाना चाहिए। तो गाइस, अगर आप वर्क परमिट में जाना चाहते हो तो Switzerland का सबसे पॉपुलर वीजा है परमिट बी, जो आपको एक साल के लिए मिलता है और सेकंड टाइम में आप उसको जब रिन्यू करवाते हो तो it can be up to two to five years. तो यस, आपको Switzerland में फाइव इयर्स का भी वीजा डायरेक्टली मिल सकता है। फिर गाइस आता है परमिट एल, जो कि टेम्पररी वीजा या सीजनल वर्कर वीजा के लिए भी यूज होता है। Its validity is up to twelve months और उसको एक्सटेंड भी आप करवा सकते हो एक और साल के लिए। फिर दोस्तों, अगर आप Switzerland में पीआर ले लेते हो, परमानेंट रेसिडेंसी ले लेते हो, तो इसको बोला जाता है परमिट सी। तो Switzerland में आपको पीआर मिलती है दस साल के बाद। तो दोस्तों, टूरिस्ट वीजा की वैलिडिटी या schengen visa की वैलिडिटी 90 डेज तक के लिए रह सकती है। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि आप टूरिस्ट वीजा में जाओगे, जॉब ढूंढोगे, तो आपके पास 90 डेज रहते हैं मैक्सिमम जॉब ढूंढने तक। जब आपको किसी भी एम्प्लॉयर की तरफ से वर्क वीजा मिल जाता है, एम्प्लॉयर कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है, तो आप टूरिस्ट वीजा को वर्क वीजा में भी कन्वर्ट करवा सकते हो। इसके अलावा अगर आपको ईयू ब्लू कार्ड मिल जाता है तो आपकी सैलरी और इंक्रीज हो जाती है। ईयू ब्लू कार्ड आपको एक साल के बाद मिल सकता है। ईयू ब्लू कार्ड के और भी फायदे रहते हैं। इसके बाद आपको यूरोपियन कंट्रीज में कहीं पर भी इजीली जॉब मिल सकता है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि एक साल के बाद आप ईयू ब्लू कार्ड भी बनवा लीजिए। तो दोस्तों, अब हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या रिक्वायरमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए जिसमें सिक्स मंथ एंड अबव की वैलिडिटी बची हो, और आपको ओरिजिनल पासपोर्ट ही दिखाना है जिसमें मिनिमम टू स्टैम्प्स बचे हो। इसके अलावा आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो बतानी पड़ती है 35 बाय 45 साइज की, और उसका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। फिर आपको वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ता है, आपको अपनी ट्रैवल आइटेनिटी बतानी पड़ती है, जहाँ पे आप बताते हो कि आप कहाँ पे रुकने वाले हो, कौन सी फ्लाइट से जाने वाले हो, with the attachment of the tickets. तो दोस्तों होटल बुकिंग्स एंड फ्लाइट की टिकट बुक करना मैंडेटरी रहता है, तो आपको अपनी फ्लाइट की टिकट भी बतानी पड़ती है और होटल बुकिंग का भी प्रूफ बताना पड़ता है। जनरली आपको कंपनी की तरफ से मिल जाती है, तो आप ये डिटेल्स कंपनी की तरफ से ले सकते हो। और सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट बतानी पड़ती है। और आपके बैंक अकाउंट में सफिशिएंट फंड होना चाहिए कि आप खुद को सपोर्ट कर सकते हो Switzerland में, which should be two thousand Swiss franc और अबव। दोस्तों इसके बाद हम डिमांड वाले जॉब्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो Switzerland में सबसे ज़्यादा जो जॉब वैकेंसीज है वो फैक्ट्रीज में है। Switzerland में बहुत सारी मिल्क प्रोडक्ट की फैक्ट्रीज है और चॉकलेट फैक्ट्रीज है। इसके अलावा आपको बहुत सारी बेकरीज में भी काम मिलता है। तो अगर आप पेस्ट्री शेफ के रूप में काम कर चुके हो तो यहाँ पे भी आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अपार्ट फ्रॉम इट फैक्ट्रीज में फैक्ट्री वर्कर या प्रोडक्शन सुपरवाइजर्स की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है। इसके अलावा अगर आपको कोई मशीन ऑपरेट करते आती है, स्पेशली फॉकलिफ्ट या लैथ मशीन या जेसीबी मशीन, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है। फिर प्राइमरी स्कूल टीचर्स की भी जरूरत पड़ती है और टीचर्स को वेजेस बहुत अच्छी मिलती है। ऐसे टीचर आप इजीली 5000 स्विस फ्रैंक और अबाव कमा सकते हो। फिर फाइनेंशियल एडवाइजर्स की भी जरूरत पड़ती है और सेल्स पर्सन की भी जरूरत पड़ती है। Switzerland में मैक्सिमम लोग अच्छी कमाई करते हैं, तो उन सभी लोगों को फाइनेंशियल एडवाइजर्स की जरूरत पड़ती है जो उनको बता पाए कि आप अपने टैक्स कैसे बचा सकते हो और कैसे अपने एसेट्स को सही जगह पे रिलोकेट कर सकते हो, सो that आपकी कमाई ईयर बाय ईयर बढ़ती जाए। और अगर आप अच्छे सेल्स पर्सन हो तो आप इजीली 6000 स्विस फ्रैंक से 12000 स्विस फ्रैंक Per Month भी कमा सकते हो। इसके अलावा नर्सिंग असिस्टेंट्स, नैनीज और केयर गिवर्स की भी जरूरत पड़ती है। तो अगर आपको इसमें से किसी का भी अनुभव है तो आपको बहुत ही अच्छी वेजेस मिलती है। ऐसे नर्सिंग असिस्टेंट आप 25 से 50 स्विस फ्रैंक Per Month कमा सकते हो। फिर दोस्तों Switzerland में होटल लाइन और बैंकिंग सेक्टर्स, यहाँ की भी बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है। स्विस बैंक बहुत ही मशहूर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी ऑफ सिक्योरिटी रहती है स्विस बैंक्स में। तो अगर आप बैंकिंग रिलेटेड कुछ काम कर रहे हो तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। इनफैक्ट अगर आप सॉफ्टवेयर डेवलपर्स या सॉफ्टवेयर टेस्टर या आप गेमिंग इंडस्ट्री में हो तो भी आपकी बहुत ही अच्छी डिमांड है। और Switzerland में आपको बहुत सारे five stars and four star hotels मिलेंगे, इनमें आपको बहुत ही अच्छी डिमांड रहती है और आपको वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है। नेक्स्ट है super markets and local stores job. तो आपको लोकल स्टोर्स में बहुत काम मिलेंगे। गैस स्टेशन के पास बहुत सारी स्टोर्स रहती है, वहां पे भी आपको जॉब मिलते हैं।
सुपर मार्केट्स में भी आपको स्टोर सुपरवाइजर या स्टोर मैनेजर का काम मिल सकता है। इनफैक्ट सुपर मार्केट्स में आपको फूड काउंटर अटेंडेंट के भी काम रहते हैं और वेयर हाउसेस में warehouse assistant, packaging operator, logistic supervisor या वेयर हाउस सुपरवाइजर्स के भी काम रहते हैं। इसके अलावा आपको हाउस कीपिंग या फैक्ट्री वर्कर्स या कंस्ट्रक्शन हेल्पर या मेंटेनेंस वर्क्स भी मिल सकते हैं। इन कामों में एंट्री बैरियर बहुत ही कम रहता है, तो अगर आपकी एजुकेशन बहुत ही कम है तो आप इन काम को ट्राई कर सकते हो, इनमें आपके अच्छे चांसेस रहते हैं। अब ये समझ लेते हैं कि हमें कहाँ पे और कैसे अप्लाई करना चाहिए। तो दोस्तों अभी मैं आपको Switzerland की छह वेबसाइट्स बताने वाला हूँ जिनमें अगर आप ट्राई करते हो तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस हो जाते हैं। The local dot C H, jobs dot C H, Google jobs, LinkedIn, Indeed और ग्लासडोर। ये छह वेबसाइट्स है, इनमें अगर आप ट्राई करते हो आपको बहुत ही अच्छे रिस्पॉन्स मिलते हैं। इसके अलावा मैं आपको डिस्क्रिप्शंस में भी कुछ वेबसाइट्स के लिंक्स बता दूंगा, उनको भी आप रिफर कर सकते हो अगर आप ट्राई कर रहे हो। एक बात ध्यान में रखिए, आप कहीं पर भी जॉब्स के लिए अप्लाई करोगे तो सबसे पहले आपको एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर चाहिए। उसके बिना आप कहीं पर भी अप्लाई नहीं कर सकते और कॉम्पिटिशन भी रहता है। आप जहां पे भी अप्लाई करोगे there will be hundreds और थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो आपसे पहले अप्लाई कर चुके हैं, तो आपको ही क्यों लिया जाएगा? आपको तभी लिया जाएगा जब आपका CV and cover letter stand out करता है। और आपका सीवी कीवर्ड फ्रेंडली भी होना चाहिए। आजकल एचआर के पास ज्यादा टाइम नहीं रहता है, वो आपके सीवी को सॉफ्टवेयर के बेसिस पे कीवर्ड से फिल्टरिंग कर लेते हैं, जिससे उनका टाइम बचता है। इसका मतलब ये भी है कि अगर आपके सीवी में आपकी जो जॉब प्रोफाइल है उसके रेलेवेंट राइट कीवर्ड्स नहीं है तो आपको जॉब नहीं मिल सकता है। कुछ कुछ चीजें अगर आप ये ध्यान देते हो तो आपको बहुत जल्दी जॉब मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों आप Switzerland में पार्ट टाइम जॉब भी इजीली कर सकते हो। आपको साल भर में 28 पेड लीव्स मिलती है। आप चाहो तो टूरिस्ट वीजा को वर्क वीजा में भी कन्वर्ट करवा सकते हो, प्रोवाइडेड अगर आपके पास एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब ऑफर है। सबसे पहली रिक्वायरमेंट है कि आपको कंपनी की तरफ से जॉब मिलना चाहिए। अगर आपको एम्प्लॉयर से जॉब ऑफर नहीं मिला है तो आपका वर्क परमिट बन ही नहीं सकता है। तो यहाँ पे आपकी चॉइस आ जाती है कि आप कैसे अप्लाई करना चाहते हो। मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप घर बैठे बैठे ऑनलाइन बेस्ड ही अप्लाई करिए, क्योंकि इसी में काफी लोगों को जॉब लग रहा है, आपको भी लग जाएगा। अगर आप टूरिस्ट वीजा में जाके जॉब ढूंढना चाहते हो तो ये मैं उन्हीं लोगों को रिकमेंड करूंगा जिनके पास थोड़ा फंड अवेलेबल है, क्योंकि Switzerland में आपको खर्चा भी लगेगा। Switzerland में टूरिस्ट वीजा आपको मैक्सिमम 90 डेज के लिए मिल सकता है। यहाँ पे वीजा अप्रूवल रेट भी बहुत हाई है, कॉम्पिटिशन भी कम है। फिफ्थ पास एंड अबव अगर आपकी पढ़ाई हुई है तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका पासपोर्ट ईसीआर है या नॉन ईसीआर है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट है 18 से 55 इयर्स। Your visa fee can be as low as 80 euro. यहाँ पे आपको पीआर 10 इयर्स में मिलती है। आपको लॉन्ग टर्म वर्क परमिट भी मिल सकता है जो कि 5 इयर्स के लिए वैलिड रहता है। अगर आप ओवर टाइम करते हो तो उसकी एक्स्ट्रा वेजेस भी मिलती है, 25% एक्स्ट्रा मिलती है आपको। Switzerland का वीजा भी बहुत पावरफुल है, आप 80 85 कंट्रीज में वीजा फ्री ट्रैवल कर सकते हो अगर आपके पास Switzerland का पासपोर्ट है तो। और आप ग्रेटर कंट्रीज में भी जाके काम कर सकते हो। जैसे मान लीजिए अगर आपको यूएसए में काम करना है तो फाइव डेज में आपका वहां का भी वर्क परमिट बन जाता है अगर आपके पास Switzerland का पासपोर्ट है तो। यहाँ पे ज्यादातर लोग इंग्लिश में बात करते हैं तो आपको उतनी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। इसके अलावा भी लोकल लैंग्वेजेस है जैसे जर्मन, फ्रेंच, इटालियन। यहाँ पे आपको वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है। आप इजीली फोर से twelve thousand Swiss franc per month कमा सकते हो। बाकी कंट्रीज के मुकाबले यहाँ पे जीडीपी पर कैपिटा भी अच्छा है और वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है। तो दोस्तों ऐसा मौका मिस मत करिए, अभी बहुत सारी वैकेंसीज चल रही है, आपको अप्लाई जरूर करना चाहिए। और ये वीडियोस अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको पता चले कि वैकेंसीज कितनी सारी चल रही है। ऑब्वियसली एक बात ध्यान में रखिए, आपको जॉब्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और सबसे पहले आपके पास एक international CV and cover letter होना चाहिए, उसके बिना आप कहीं पर भी अप्लाई नहीं कर सकते हो। अगर आपको मुझसे कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे मेरी एक ही आईडी अवेलेबल है which is limitless Mayank zero one. तो अगर आप मुझे अप्रोच करना चाहते हो तो मुझे मेरी ओरिजिनल आईडी पे ही अप्रोच करिए। तो दोस्तों यहाँ पे दो लाख से ज्यादा जॉब वैकेंसीज भी अवेलेबल है, तो यहाँ पे आपको जरूर ट्राई करना चाहिए, ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता है। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा। इससे ही आपको फायदा रहता है। मैं वर्क वीजा, स्टडी वीजा से ओवरसीज जॉब अपॉर्चुनिटीज के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। That's all for this video. I wish you all the best and see you in the next video.